तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर के एजुकेशन यानी shiksha shastra के पूरे पूरे सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की परीक्षाएँ लगी हैं, आने वाले दिनों में परीक्षाएँ होंगी shiksha shastra की, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो आपकी परीक्षा जब भी होगी उसमें जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके सिलेबस से और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से क्या है टॉपिक्स से आएंगे। तो यदि आपको जानकारी रहेगी कि हाँ ये टॉपिक्स है, यहीं से प्रश्न आएंगे, तो आप वो टॉपिक्स के बारे में जानकारी रखेंगे, उस सिलेबस के बारे में जानकारी रखेंगे, क्योंकि जो प्रश्न आते हैं वो सिलेबस और टॉपिक्स से जुड़े आते हैं, उससे बाहर का कुछ नहीं आता है, ठीक है। इसलिए पूरा का पूरा ये वर्ष यानी कि पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो बनाया जाता है कि हाँ स्टूडेंट इस सिलेबस को देख लें, पढ़ लें, समझ लें, यहीं से प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो प्रूफ के तौर पर भी देख लीजिए आप लोग, यहाँ पर साफ साफ लिखा भी है फर्स्ट ईयर फ़र्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, और सब्जेक्ट आपका एजुकेशन है, और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन। तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो कंसेप्चुअल फ्रेम ऑफ एजुकेशन से संबंधित आएंगे। पूरा का पूरा सिलेबस जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, पूरा पूरा जो है आठ यूनिट में डिवाइड है। आप लोग इसको चैप्टर बोल, बोल सकते हैं, यूनिट भी बोल सकते हैं, टॉपिक्स भी बोल सकते हैं, ठीक है, सब है एक ही, ठीक है। तो ये पूरा पूरा जो सिलेबस है, टॉपिक्स है, इसको इंग्लिश में सिलेबस बताया गया है, लेकिन आप अच्छे समझ सके, हम आपको अच्छे समझा सके, इसलिए पूरे पूरे सिलेबस को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर रखा है। तो चलिए हम आपको हिंदी को ले चलिए, यही पूरा का पूरा जो सिलेबस है, इफ ये इंग्लिश में, तो इंग्लिश में काफ़ी डिफिकल्टीज आती हैं, तो इसलिए मैंने इसको हिंदी में कन्वर्ट कर लिया। तो हम आपको हिंदी को ले चलते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले यूनिट में के बारे में जानते हैं कि सबसे पहले यूनिट में क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, क्या सिलेबस है, कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे फर्स्ट यूनिट से संबंधित, क्योंकि जो आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे वो इन्हीं चैप्टर, इन्हीं यूनिट से संबंधित आएंगे और कहीं से कुछ भी नहीं आएगा। जो आप चैप्टर पढ़ेंगे यहीं से आएगा बस, ठीक है। तो जैसे कि पहला शिक्षा यानी कि एजुकेशन की अवधारणा बताइए, और शिक्षा लोग जो लेते हैं उसका उद्देश्य क्या है। जैसे कि आप बीए कर रहे हैं तो आप भाई सब्जेक्ट पढ़ते हैं, तो आप बीए करने का उद्देश्य क्या है, जो शिक्षा आप गेन कर रहे हैं अपने दसवीं की बारहवीं की बीए कर रहे हैं, ठीक है, तो इसका उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि शिक्षा के उद्देश्यों के बारे में बताइए या फिर शिक्षा के उद्देश्य बताइए, और दूसरा क्वेश्चन हो सकता है शिक्षा की अवधारणा बताइए, नोट करिए। उसके बाद अगला जो यहाँ पर एक टॉपिक्स है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं कि प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा मार्ग जीवन की मतलब कि यानी कि प्राचीन समय में, मतलब पुराने समय में भारत में ज्ञान को प्राप्त करने के लिए या फिर ज्ञान को लेने के लिए कौन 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 सी परंपराएं थीं, उन परंपराओं के बारे में लिखना है। यानी कि प्राचीन भारतीय ज्ञान की परंपराओं के बारे में लिखना है कि परंपरा क्या थी, जिसमें से मार्ग जीवन यानी कि अगर आप किसी भी दिशा में जाएंगे तो आपका जो जीवन है वो आपके ही जो आप सोचेंगे उसी में जाएगा। मतलब कि अगर आप बुरी मा, बुरे मार्ग पे चलेंगे तो बुरे मार्ग पे आपको वैसे ही सीख मिलेगा, वैसे ही आपका जीवन रहेगा। अच्छे मार्ग पे जाएंगे तो अच्छा जीवन चलेगा और अच्छी आपकी सोच आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक पॉइंट ये वाला है कि भारतीय ज्ञान परंपरा, भारत प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा के बारे में बताइए, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद गुरु और शिक्षा की अवधारणा बताइए। गुरु यानी कि जो टीचर्स आज बोलते हैं, और शिक्षा की अवधारणा के बारे में लिखना है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। पहला ये है क्वेश्चन बन सकता है और दूसरा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद शिक्षा की अवधारणा, अर्थ और प्रकृति बताइए, यानी कि शिक्षा का अर्थ और प्रकृति के बारे में लिखना है। उसके बाद विद्या क्या है, ज्ञान क्या है, शिक्षण, ठीक है, यानी विद्या, ज्ञान, शिक्षण, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे कि विद्या क्या है, ज्ञान क्या है, ठीक है, शिक्षण क्या है, ठीक है। जिसमें प्रशिक्षण बनाम शिक्षा, प्रशिक्षण मतलब होता है ट्रेनिंग सेंटर, यानी प्रशिक्षण प्रशिक्षण केंद्र क्या होते हैं, प्रशिक्षण क्या होता है। तो जहाँ पर ट्रेनिंग आपको दी जाती है, कोई स्किल सिखाई जाती है, तो उसको बोला जाता है प्रशिक्षण। तो प्रशिक्षण किसे कहते हैं, शिक्षण किसे कहते हैं, और ज्ञान क्या है, विद्या क्या है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है। उसके बाद शिक्षा के कारक बताइए, शिक्षा के कारक कौन कौन से हैं, शिक्षा का उद्देश्य क्या है, शिक्षा के व्यक्तिवादी सामाजिक उद्देश्य बताइए, ठीक है। ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। तो फर्स्ट यूनिट से संबंधित ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और जो जो प्रश्न बन सकते थे उनके बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी। फर्स्ट यूनिट में यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इन टॉपिक्स को, इन बातों को आपको जो यहाँ पर लिखा है इनको ध्यान रखना है बस, ठीक है। कारक है, उद्देश्य है, अवधारणा है, बस, ठीक है। अब यूनिट नंबर सेकेंड में, यूनिट नंबर सेकेंड में आपको देखने को मिलेगा आज जो टॉपिक्स है वो शिक्षा के कार्य बताइए। शिक्षा का कार्य क्या है, व्यक्तिगत और सामाजिक विकास क्या है, व्यक्तिगत और सामाजिक विकास क्या होता है। विकास का मतलब सिंपल सा है, किसी चीज़ में इम्प्रूवमेंट होना, किसी चीज़ में बढ़ोतरी होना, ठीक है। जैसे कि आप विकास कई तरीके का हो सकता है, कई बिजनेस मान लीजिए कोई कंपनी है, वो उसमें कमाई होती थी, किसी ने कंपनी ओपन की, कोई आदमी ने, ठीक है, और कंपनी ओपन करने के एक साल बाद उसको हर महीने दो लाख का प्रॉफिट होता था, फिर अगले साल तीन लाख का हुआ, फिर अगले साल पाँच लाख का हुआ, इसी तरह बढ़ते बढ़ते उसका दस लाख हो गया, ठीक है, इसी तरह बारह लाख हो गया, हर साल उसका जो है कमाई वो बढ़ती है। तो इसको क्या जाएगा, विकास कहा जाएगा। और विकास एक ये होता है कि आप एक साल के थे, दो साल के हुए, तीन साल के हुए, चार साल के, ये भी विकास हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो उद्देश्य है ये इंक्रीमेंट वाला विकास, यानी कि व्यक्तिगत और सामाजिक, यानी कि पर्सनली इंसान और समाज, समाज को भी लेकर आगे बढ़ रहा है। समाज में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में लोग जानते नहीं हैं, लेकिन आज ऐसा समय आ गया, समाज, समाज का हर इंसान सब चीज़ जानता है, समाज में रहने वाला इंसान और समाज जो सब चीज़ जानने लगा। जैसे कि पहले हर गांव में हर लोगों के पास स्मार्ट मोबाइल नहीं हुआ करते थे, लेकिन अब क्या है, सबके पास स्मार्ट मोबाइल हो गए। तो इसी तरह हर चीज़ में लाइट की सुविधाएँ नहीं थी, पानी की सुविधाएँ नहीं थी पूरी तरह से थी, लेकिन बहुत कम थी, तो उन सब चीज़ों में विकास हुआ, तो वही है। उसके बाद सांस्कृतिक विरासत का प्रसारण, जो हमारे कल्चर है, जो हमारे रीति रिवाज हैं, उसमें बहुत सारा लोग प्रचार प्रसार हुआ, लोग उसके बारे में जाने और उसका और भी अच्छे से इम्प्रूवमेंट हुआ इसमें सांस्कृतिक विरासत में, ठीक है। और कौशल का अधिग्रहण क्या है, यानी कि स्किल का अधिग्रहण, हालांकि क्वेश्चन उम्मीद कम है आने की, तो इग्नोर भी कर सकते हैं। अधिग्रहण और मानव पीढ़ी मान बताइए, भी बहुत कम उम्मीद है। सामाजिक एकता एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहाँ से प्रश्न बनेंगे सामाजिक एकता के बारे में, ठीक है। तो ध्यान रखना है, सामाजिक एकता के बारे में ज़रूर आपको तैयार करना है। बाद अगला टॉपिक है शिक्षा, आराम के लिए शिक्षा, यानी कि अगर आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो आपको बहुत सारी ऐसी शिक्षा मिलेंगी, या फिर आप शिक्षा ग्रहण कर लेंगे तो आपको बहुत सारी नौकरी या फिर बहुत सारे बिजनेस ऐसे मिलेंगे जहाँ पर आपको आराम ही आराम होगा, ठीक है। तो हालांकि ये इंपॉर्टेंट नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। राष्ट्रीय एकता के लिए शिक्षा ये इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय एकता के लिए शिक्षा ज़रूरी है। अगर राष्ट्र को एक साथ लेकर चलना है, सभी लोगों को आगे बढ़ाना है, तो उसमें राष्ट्रीय एकता होनी चाहिए, ठीक है। तो राष्ट्रीय एकता में बहुत ही बड़ा योगदान है शिक्षा का। अगर शिक्षा नहीं है तो राष्ट्रीय एकता हो ही नहीं सकता, क्योंकि शिक्षा आप पढ़े रहेंगे, पढ़े ही नहीं है, आपको जानकारी ही नहीं है, आपको पता ही नहीं कि अगर हम एक रहकर चलेंगे तो क्या फ़ायदा होगा। तो आप जब आपको पता ही नहीं तो आप कहाँ रहेंगे एक। तो शिक्षा का बहुत बड़ा योगदान है राष्ट्रीय एकता में, तो इसके बारे में भी यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय समझ के लिए शिक्षा, यानी कि विदेश में कोई कन्वर्सेशन करना है, कोई आपस में बातचीत करना है, आना है जाना है, तो उसके लिए भी शिक्षा बहुत ज़रूरी है। शिक्षा अगर अनपढ़ रहेंगे तो आप विदेश में कोई किसी से बात ही नहीं कर पाएंगे, ना ही तो जा पाएंगे, नहीं तो पता चलेगा कि कैसे हमें जाना है, कैसे वहाँ रहना है, तो इन सभी के बारे में आप जान ही नहीं पाएंगे, और ना कैसे जाना है, ना किससे बात करना कैसे, और वहाँ पे जाके क्या होता है क्या नहीं होता है, इन सभी के बारे में जानकारी नहीं रहेगी अगर आपके आप शिक्षा नहीं लिए हैं तो। तो ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स है। अगला है कि मानव संसाधन विकास के लिए शिक्षा, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। मानव संसाधन विकास में विकास से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता है, इस बार भी आएगा, नोट कर लीजिए। मानव संसाधन विकास के लिए शिक्षा बहुत ही ज़रूरी है, तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आएगा पक्का। अब यूनिट नंबर थर्ड में आ जाएंगे, शिक्षा एजेंसियां बताइए। तो शिक्षा की बहुत सारी अलग अलग एजेंसियां हैं और उन शिक्षा एजेंसियों के बारे में लिखना है और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, याद कर लीजिएगा इसके बारे में, ठीक, मतलब पढ़ लीजिएगा शिक्षा एजेंसियों के बारे में, पक्का फंसेगा, ठीक है। उसके बाद औपचारिक शिक्षा क्या है, अनौपचारिक शिक्षा क्या है, और औपचारिक शिक्षा क्या है, अनौपचारिक शिक्षा क्या है, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, हालांकि दोनों चीज़ एक ही है, ठीक है। लेकिन औपचारिक शिक्षा क्या है, अनौपचारिक शिक्षा क्या है, दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और दोनों से जुड़े करीब करीब आप के बारे में पढ़ लेंगे औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा के बारे में, तो कम से कम आपके आठ से दस नंबर पक्के हो जाएंगे, क्योंकि इनसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, वो भी लघु उत्तरीय फिर दीर्घ उत्तरीय में, ठीक है। तो यूनिट नंबर थर्ड में आपको ये देखने को मिलेगा। यूनिट नंबर फोर्थ में आपको भारतीय संविधान और शिक्षा, यानी कि भारत देश का जो संविधान है और शिक्षा, इन दोनों के बारे में आपको तैयार कर लेना, भारतीय संविधान के बारे में पढ़ लेना, ठीक है। और भारतीय संविधान और शिक्षा के माध्यम से संवैधानिक मूल्यों का समावेश कैसे हो सकता है, ठीक है। शिक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या क्या हैं शिक्षा के लिए, ठीक है, ठीक है। एजुकेशन के लिए कुछ प्रावधान भी बनाए गए हैं, उनके बारे में क्वेश्चन हो सकता है। भारतीय संविधान और शिक्षा के माध्यम से संवैधानिक मूल्यों का समावेश कैसे होता है, उसमें शिक्षा का क्या योगदान है, ऐसे प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है, यूनिट नंबर फोर्थ से। ओके, जिसमें से एक महत्वपूर्ण ये है शिक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधान और दूसरा है भारतीय संविधान में शिक्षा का क्या योगदान है, फिर भारतीय संविधान में शिक्षा के बारे में लिखिए, शिक्षा क्यों जरूरी है भारतीय संविधान में, ऐसे पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। अब हम आ गए हैं यूनिट नंबर फाइव में। यूनिट नंबर फाइव में आपको प्रारंभिक शिक्षा यानी कि शुरुआत की जो शिक्षा होती है उसमें प्राइमरी, ठीक है, प्री प्राइमरी की अवधारणा बताइए, यानी कि जब छोटा बच्चा स्कूल जाता है, ठीक है, तो उसके बारे में लिखना है। प्राइमरी शिक्षा किसे कहते हैं, प्री प्राइमरी शिक्षा के बारे में लिखिए, प्री प्राइमरी शिक्षा क्यों ली जाती है, इसका उद्देश्य बताइए, इसका महत्व बताइए। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के कुछ मॉडल्स बताइए, डाल्टन, मोंटेसरी और किंडरगार्टन के अनुसार, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। पूर्व की पृष्ठभूमि एवं वर्तमान पारिदृश्य भारत में प्राथमिक शिक्षा, जिसमें से एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्राथमिक शिक्षा किसे कहते हैं, बस आप आगे इग्नोर कर सकते हैं। अगला है कि एन ई पी यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो कि 2020 में आई थी, ठीक है, इसके बारे में लिखना है कि एन ई पी जो एजुकेशन नेशनल पॉलिसी है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ये कब आई, 2020 में आई, किस लिए आई, इसमें किस क्या क्या बदलाव किया गया, इन सभी के बारे में लिखना है। और पूर्व जो पूर्व प्राथमिक शिक्षा थी, इससे पहले की जो शिक्षा थी, ठीक है, उसमें और इसमें डिफरेंस क्या, प्लस पूर्व प्राथमिक शिक्षा के बारे में लिखिए, ऐसा प्रश्न हो सकता है। और सिक्स नंबर यूनिट में आपको देखने को मिल सकता है कि प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा में अंतर बताइए, प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा किसे कहते हैं, जिसमें से प्राथमिक, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा की अवधारणा बताइए, माध्यमिक शिक्षा के उद्देश्य बताइए, माध्यमिक शिक्षा के महत्व बताइए। फिर अगला है कि प्राथमिक शिक्षा का वर्तमान परिदृश्य क्या है, मतलब कि वर्तमान समय में जो प्राथमिक शिक्षा है, ठीक है, ये ज़रूरी है या फिर नहीं ज़रूरी है, इसमें कहाँ तक अपडेट किया गया, इसमें कहाँ तक विकास हुआ है प्राथमिक शिक्षा में, इस समय की सिचुएशन क्या है भारत की, ठीक है। तो प्राथमिक शिक्षा इस समय पहले से बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ और हर जगह प्राथमिक शिक्षा के लिए मैंडेटरी ज़रूरी कर दिया गया है, जिसको आप लोग बोलते हैं कि फिर मतलब कि फ्री और ज़रूरी शिक्षा हो गई है, ठीक है, अनिवार्य शिक्षा हो गई, फ्री में और ज़रूरी शिक्षा, ठीक है। तो ये उन्हीं स्टूडेंट को पढ़ाई जाती है जो छोटे होते हैं, ठीक है, यानी कि पाँच साल के ऊपर वाले, जो कि पंद्रह, चौदह, पंद्रह साल तक के जो स्टूडेंट होते हैं, बच्चे होते हैं, उनको ये शिक्षा दी जाती है, ठीक है। प्राथमिक शिक्षा का वर्तमान समय में क्या, किस नज़रिए से आप देखते हैं, इसके बारे में लिखना ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स है। जाएंगे यूनिट नंबर एट में। यूनिट नंबर एट में आपको विभिन्न मार्गदर्शन नियामक शिक्षा प्रणाली के निकाय, जिसमें से शिक्षा मंत्रालय के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, यूनेस्को के बारे में, एन सी ई आर टी के बारे में आ सकता है, ठीक है, और एन सी टी।
आई के बारे में आ जा सकता है, यूजीसी के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, नैक के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है कि नैक के बारे में बताइए। तो अंतर्राष्ट्रीय बोर्ड क्या है, राष्ट्रीय बोर्ड क्या है, सीबीएसई, राज्य बोर्ड, तो इन सभी से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं यूनिट नंबर एट में, ठीक है। तो इसी तरह पूरा का पूरा जो सिलेबस है आठ यूनिट में डिवाइड है और इन्हीं आठ यूनिट से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, इससे बाहर का कुछ नहीं आए, कुछ भी नहीं आएगा। मुझे पूरा भरोसा है कम से कम दो से तीन बार वीडियो अगर देख लेंगे पूरे पूरे सिलेबस की और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, तो आप अच्छे जानकारी हो जाएगी कि हाँ सिलेबस क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है और कहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। बाकी जल्द ही हमारी क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आएगी जिसमें क्वेश्चन भी होंगे और उसका उत्तर भी होगा और पीडीएफ भी आपको मिलेगी, यानी कि नोट्स वाली पीडीएफ भी मिलेगी। तो अभी सिर्फ हमारा वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि आपको जानकारी हो जाए कि शिक्षा शास्त्र में जो क्वेश्चन आएंगे वो कहाँ से आएंगे, कौन से सिलेबस से आएंगे, कौन से टॉपिक से टॉपिक्स से आएंगे, ये जानकारी आपको होनी चाहिए बस। अगर ये हिंदी में पूरी पूरी आपको पीडीएफ चाहिए सिलेबस की तो आप Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।